नमस्कार दोस्तों, the Exam Hacker चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग plate boundaries के बारे में यहाँ पे स्टडी करने वाले हैं। और plate boundaries में से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया था UPSC geography paper one 2019 के एग्जाम में 15 नंबर में, उसको यहाँ पे हम लोग स्टडी करने वाले हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न है दोस्तों, compare and contrast different type of plate boundaries. विभिन्न प्रकार की प्लेट सीमाओं के बीच समानताएं और विषमताएं स्पष्ट कीजिए। तो इस क्वेश्चन में दोस्तों आपसे पूछा है कि जो plate boundaries हैं, plate boundaries में तीन टाइप के plate बाउंड्री होते हैं, जैसे diverse, converge, convergence plate boundary, divergence plate boundaries, transverse plate boundaries. इन तीनों टाइप के जो plate boundaries हैं इनमें क्या-क्या सिमिलैरिटी है और क्या-क्या डिसिमिलैरिटी है, ये आपको यहाँ पे स्पष्ट करना है। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में हम लोग ये तो डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या सिमिलैरिटी है और क्या-क्या डिफरेंसेस हैं। इसके अलावा हम लोग देखेंगे कि plate boundaries जो कितने टाइप के होते हैं और अलग-अलग टाइप की जो plate boundaries हैं उनके होने से क्या-क्या इवेंट होते हैं, जैसे वल्केनोज और अर्थक्वेक। ठीक है, क्या-क्या इवेंट होते हैं उसको यहाँ पे स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों plate boundaries होती क्या है, तो आप देख रहे हैं दोस्तों अर्थ जो है, अर्थ का सरफेस है, अर्थ का सरफेस डिफरेंट प्लेटेड से, प्लेट से मिलकर बना हुआ है। उस प्लेट को बोलते हैं टेक्टोनिक प्लेट। टेक्टोनिक प्लेट, आ, से, टेक्टोनिक प्लेट का मतलब है, टेक्टोनिक प्लेट किससे मिलकर बना होता है, अपर जो क्रस्ट होता है, क्रस्ट तो होता ही है, उसके अलावा जो अपर पार्ट ऑफ मेंटल होता है, जैसे आपको पता होगा तीन लेयर में अर्थ की जो अर्थ है वो तीन लेयर में डिवाइडेड है। सबसे पहले क्रस्ट है, फिर मेंटल है, फिर आपको कोर मिलेगा। तो क्रस्ट और अपर मेंटल को मिला के जो एरिया बनता है उसको बोलते हैं टेक्टोनिक प्लेट। तो पूरा अर्थ जो है दोस्तों, अर्थ में बहुत सारे टेक्टोनिक प्लेट हैं, उसमें से सात मेजर टेक्टोनिक प्लेट हैं और बहुत सारे माइनर टेक्टोनिक प्लेट हैं। ठीक है, तो ये जो टेक्टोनिक प्लेट हैं वो मूवमेंट करते रहते हैं और मूवमेंट, मूवमेंट की जो स्पीड होती है वो वेरी करती है, few M M to few centimetre तक वेरी करती है। ठीक है, और मूवमेंट का जो फोर्सेस है वो कन्वेक्शन जो करंट एस्थेनोस्फीयर में जो जनरेट होता है उससे क्या होती है, मूवमेंट होती है प्लेट की। तो सबसे पहले प्लेट होती क्या है, टेक्टोनिक प्लेट दोस्तों क्रस्ट और अपर मेंटल के मिलके बनता है और आ, पूरे अर्थ में सात मेजर टेक्टोनिक प्लेट्स हैं, बहुत सारे माइनर टेक्टोनिक प्लेट्स हैं। और टेक्टोनिक प्लेट्स या तो प्योरली कंटिनेंट से मिलके बने हो सकते हैं या प्योरली ओशियन से मिलके बने हो सकते हैं या दोनों के मिल दोनों से ही मिलके बने हो सकते हैं, यानी कंटिनेंट भी होंगे ओशियन भी होंगे। ठीक है, और जो कंटिनेंट टेक्टोनिक प्लेट का जो मूवमेंट होती है उसकी speed few centimetre few mm से फ्यू सेंटीमीटर तक वेरी करती है और मूवमेंट का फोर्स जो होता है, जो एस्थेनोस्फीयर में कन्वेक्शनल जो करंट होती है उससे होती है मूवमेंट टेक्टोनिक प्लेट का। तो ये सारे ये इंट्रोडक्शन पार्ट में आप लिख सकते हैं। फिर दोस्तों मेन पॉइंट पर आते हैं कि जो टेक्टोनिक प्लेट की बाउंड्रीज तीन तरह की होती है, कन्वर्जेंस बाउंड्री, डाइवर्जेंस बाउंड्री और ट्रांसवर्स बाउंड्री। आप इमेज में देख सकते हैं कि ट्रांसवर्स बाउंड्रीज तब होती हैं जब दो प्लेट आप देख रहे होंगे कि एक इधर भाग रहा है, एक इधर भाग रहा है, ठीक है। तो इनके मूवमेंट से यहाँ पे एक ट्रांसवर्स बाउंड्री बन जाता है। फिर देखो डाइवर्ज डाइवर्जेंट बाउंड्री क्या होती है कि जब दो प्लेटें एक दूसरे से दूर भागती हैं, ठीक है, एक दूसरे से दूर भागती हैं तो डाइवर्जेंट बाउंड्री यहाँ पे क्रिएट होता है। ये वाला डाइवर्जेंट बाउंड्री है। कन्वर्जेंस बाउंड्री तब होती है जब दो प्लेटें एक दूसरे के समीप आती हैं तो यहाँ पे कन्वर्जेंस बाउंड्री क्रिएट होता है। तो तीन टाइप की ये बाउंड्रीज हैं, इनमें भी अलग अलग सब कैटेगरीज हैं। जैसे मान लो कन्वर्जेंस बाउंड्री में भी तीन तरह से कन्वर्जेंस बाउंड्री होती है, continental continental plate convergence, continent ocean plate convergence, ocean to ocean convergence, ठीक है। जैसे मान लो यदि एक प्लेट कंटिनेंट की है, दूसरी कंटिनेंट की है, यदि दोनों समीप आ रहे हों तो कंटिनेंटल कंटिनेंटल कन्वर्जेंस होंगे। यदि एक प्लेट कंटिनेंट से बनी है, एक प्लेट ओशियन की है, तो ओशियन और कंटिनेंट दोनों समीप में आ रहे हों तो कंटिनेंट ओशियन प्लेट कन्वर्जेंस होंगी। ओशियन टू ओशियन कन्वर्जेंस मतलब दोनों प्लेट ओशियन ओशियन से बनी हुई हैं तो ओशियन ओशियन कन्वर्जेंस होगा यहाँ पे। देखो कन्वर्जेंस बाउंड्रीज में क्या होती हैं कि दोनों प्लेटें समीप आती हैं, समीप आने से क्या होती है, एक प्लेट क्या होता है दूसरे प्लेट के नीचे चला जाता है और नीचे चला जाएगा तो जो नीचे जाएगा उसका डिस्ट्रक्शन होगा, तो सबडक्शन जोन पैदा होता है, डिस्ट्रक्शन से सबडक्शन जोन पैदा होता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कन्वर्जेंस जहाँ पे भी होगा वहाँ पे डिस्ट्रक्शन होगा एक प्लेट का, लेकिन डाइवर्जेंस जहाँ पे होगा वहाँ पे आप देखेंगे कि प्लेट का डिस्ट्रक्शन नहीं होता है, वहाँ पे नए जो क्रस्ट होते हैं वो डाइवर्जेंस बाउंड्री पे यहाँ पे क्रिएट होते हैं नया क्रस्ट। तो यहाँ पे डिफरेंसेस आप देख सकते हैं, कन्वर्जेंस में एक प्लेट का डिस्ट्रक्शन होता है, लेकिन डाइवर्जेंट में एक प्लेट यहाँ पे क्रस्ट का नया बनता है, यानी डाइवर्जेंट बाउंड्री पे क्रस्ट नया बनता है। तो ये दोनों में डिफरेंसेस हो गए। ट्रांसवर्स में आप देखोगे तो यहाँ पे ना ही एक प्लेट का डिस्ट्रक्शन होता है, ना ही कुछ यहाँ पे नई प्लेटें बनती है, नई क्रस्ट बनती है। ट्रांसवर्स बाउंड्री सिर्फ एक दो मूव करते हैं यहाँ पे, तो ये थोड़ा सा माइनर डिफरेंस हो गया। फिर यहाँ पे जो कंटिनेंटल कंटिनेंटल कन्वर्जेंस है, कन्वर्जेंस में भी देखें हम लोग तीन टाइप की कन्वर्जेंस होती है, continental to continental plate convergence. उसमें आप देखोगे मेजर जो एक्टिविटीज़ होती है, यानी दो यदि प्लेट कंटिनेंट की बनी है, दोनों यदि कन्वर्ज हो रहे हैं तो देखो कंटिनेंट की जो प्लेट होती है उनकी थिकनेस आप देखोगे हंड्रेड किलोमीटर के आसपास होती है, ठीक है, थिकनेस। तो दोनों की थिकनेस ज़्यादा होने से क्या होती है कि एक यदि कंटिनेंट और दूसरे कंटिनेंट की प्लेट में नीचे यदि जाता है तो क्या होंगे वहाँ पे फोल्ड माउंटेन क्रिएट होता है। जैसे मान लो एक प्लेट यहाँ पे है, एक प्लेट यहाँ पे है, ये प्लेट नीचे गया तो नीचे जाने से क्या होंगे, ये जैसे जैसे नीचे जा रहा है तो यहाँ पे दूसरा जो प्लेट है ऊपर उठते हैं, ऊपर उठने से फोल्ड माउंटेन क्रिएट होते हैं। और यहाँ पे सबडक्शन जोन नहीं होता है क्योंकि आप देखोगे थिकनेस बहुत ही ज़्यादा होते हैं, हंड्रेड से हंड्रेड किलोमीटर दोनों का यदि जो प्लेट है, प्लेट की यदि थिकनेस हंड्रेड किलोमीटर है तो यहाँ पे सबडक्शन जोन नहीं पैदा होते हैं। अर्थक्वेक देखने को मिलता है और वोल्केनोज देखने को नहीं मिलते हैं जब कंटिनेंट कंटिनेंट कन्वर्जेंस होते हैं। आप सिंपली यहाँ पे हिमालय को आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। हिमालय जो बना है कंटिनेंट कंटिनेंट कन्वर्जेंस से बना है। इंडियन प्लेट एक प्लेट है, यूरेशियन प्लेट दूसरी प्लेट है। यहाँ पे इंडियन प्लेट यूरेशियन प्लेट दोनों की कन्वर्जेंस से हिमालय बना है। हिमालय एक फोल्ड माउंटेन है, यहाँ पे सबडक्शन जोन नहीं है, यहाँ पे अर्थक्वेक मिलते हैं हिमालय रीजन में, लेकिन वोल्केनोज एक्टिविटीज नहीं मिलती हैं। तो ये रहा कंटिनेंट कंटिनेंट कन्वर्जेंस। फिर कंटिनेंट ओशियन कन्वर्जेंस, यदि एक प्लेट कंटिनेंट की है, एक प्लेट ओशियन की है और कन्वर्जेंस होना है, दोनों समीप आ रहे हैं, तो आप देखोगे फोल्ड माउंटेन बनते हैं। इसका एग्जाम्पल आप देख सकते हैं कि पैसिफिक ओशियन प्लेट और अमेरिकन प्लेट ये कन्वर्ज कर रही हैं। तो कन्वर्जेंस से वहाँ पे आप देखो एंडीज, रॉकीज जो माउंटेन्स हैं वो बन रहे हैं फोल्ड माउंटेन। फिर देखो वहाँ पे सबडक्शन, सबडक्शन जोन है, क्योंकि ओशियन प्लेट की जो थिकनेस होती है वो कम होती है। जैसे ही एस्थेनोस्फीयर में पहुँचते हैं तो वहाँ पे वो मेल्ट करते हैं। मेल्ट करने से क्या होता है कि उससे वोल्केनोज वहाँ पे क्रिएट होते हैं, कहाँ पे, इनलैंड में, लैंड पे, ठीक है। तो आ, आप फोल्ड माउंटेन क्रिएट होते हैं वहाँ पे, उससे वोल्केनोज भी फॉर्म होते हैं लैंड पे जब सबडक्शन होता है, अर्थक्वेक भी होता है और ट्रेंचेज भी मिलते हैं जहाँ पे मीटिंग जोन होता है ओशियन और कंटिनेंट का। तो वो कंटिनेंट ओशियन जब कन्वर्जेंस होते हैं तो फोल्ड माउंटेन होते हैं, सबडक्शन जोन भी होता है, वोल्केनोज भी होती हैं, अर्थक्वेक भी बनता है और ट्रेंचेज भी बनते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। फिर देखते हैं तीसरी टाइप की होती है ओशियन ओशियन कन्वर्जेंस। जब दो प्लेटें ओशियन की हो उसका कन्वर्जेंस होता है तो सबडक्शन होता है, एक प्लेट का सबडक्शन होगा और वहाँ पे वोल्केनोज भी होंगे लेकिन ओशियन में होंगे, अर्थक्वेक भी होंगे, ठीक है। यहाँ पे आप जो पैसिफिक रिंग ऑफ फायर है वो ओशियन ओशियन कन्वर्जेंस का मेजर पार्ट है। फिर जो दूसरे टाइप के होती है बाउंड्री दोस्तों, डाइवर्जेंस बाउंड्री। डाइवर्जेंस बाउंड्री में क्या होती है, दो प्लेटें एक दूसरे से दूर जाती हैं और दूर जाने से क्या होती हैं, जब एक दूर जा रही हैं तो बीच का जो पॉइंट है जहाँ पे बाउंड्रीज है वहाँ से नया क्रस्ट निकल के आता है, तो न्यू यहाँ पे प्लेटें बनती है, न्यू क्रस्ट बनती हैं, क्रिएट होते हैं। ये जनरली दो तरह के होते हैं, कंटिनेंटल कंटिनेंटल डाइवर्जेंस। इसमें एक दोनों ही प्लेट कंटिनेंट होती है, उसका डाइवर्जेंस होता है। जैसे दोनों प्लेट एक दूसरे से दूर जाएंगे तो यहाँ पे रिफ्ट क्रिएट हो जाएगा, रिफ्ट वैली बनेंगी। आप साउथ सॉरी अफ्रीका के रिफ्ट वैली जो ग्रेट रिफ्ट वैली है वो एग्जाम्पल है कंटिनेंट कंटिनेंटल डाइवर्जेंस का। फिर आप देखोगे ओशियन ओशियन डाइवर्जेंस, जब दो ओशियन जो प्लेटें हैं वो एक दूसरे से दूर जा रही हैं तो ओशियन ओशियन डाइवर्जेंस होता है। यहाँ पे जो दूर जाती हैं बीच में एक ओशियनिक रिज जो बनता है और फिर किनारे पे जहाँ पे आ, जहाँ पे एक मेल्ट होती है, यानी आप देख सकते हो कि अटलांटिक ओशियन है। अटलांटिक अटलांटिक ओशियन में क्या है, ओशियन ओशनिक डाइवर्जेंस का एक एग्जांपल है। मिड अटलांटिक ओशियन में आप रिज देखोगे और किनारे पे आप ट्रेंचेज देखोगे तो यहाँ पे आ, जो ओशियन ओशियन डाइवर्जेंस होती है वहाँ पे मिडिल में आपको रिज देखने को मिलेगा और किनारे पे आपको ट्रेंचेज देखने को मिलेंगे। और यहाँ पे वोल्केनोज एक्टिविटीज भी होते हैं मिड ओशियनिक रिज में और अर्थक्वेक भी मिलता है। ठीक है, तो ओशियन ओशियन डाइवर्जेंस में आप देखोगे रिज बनता है, वोल्केनोज एक्टिविटी होती है, अर्थक्वेक बनता है। और ट्रांसवर्स बाउंड्रीज में आप देखोगे, ट्रांसवर्स बाउंड्री में क्या होते हैं कि जो प्लेट आ, एक दूसरे से स्लाइड करते हैं, जैसा कि हम लोग इमेज में देखे थे, तो स्लाइड करने से क्या होता है, यहाँ पे अर्थक्वेक तो देखने मिलता है, वोल्केनोज भी हो सकते हैं। ठीक है, क्योंकि जहाँ पे स्लाइड करेगा हो सकता है वहाँ पे फॉल्टिंग हो तो वोल्केनोज भी एक्टिविटी होने लगे। तो ट्रांसवर्स बाउंड्री में वोल्केनोज भी हो सकते हैं, अर्थक्वेक भी हो सकते हैं। अब देख लेते हैं जो एग्जाम में पूछा गया था सिमिलैरिटीज़ क्या है। तो सिमिलैरिटीज़ में आप देखोगे दोस्तों कि आ, देखो कन्वर्जेंस बाउंड्रीज में भी आपको अर्थक्वेक देखने को मिलता है, डाइवर्जेंस बाउंड्री में भी अर्थक्वेक देखने को मिलता है और ट्रांसवर्स बाउंड्री में भी अर्थक्वेक देखने को मिलता है। देखो लेकिन कन्वर्जेंस और देखो वोल्केनोज आप कहाँ का देखने को मिलता है, कन्वर्जेंस बाउंड्री में भी वोल्केनोज देखने को मिलता है, लेकिन यदि यहाँ पे यदि कंटिनेंटल टू कंटिनेंटल कन्वर्जेंस हो रहा है तो वोल्केनोज देखने को नहीं मिलेंगी। ठीक है, डाइवर्जेंस बाउंड्री में वोल्केनोज देखने को मिलती है कि नहीं, हाँ देखने को मिलती है। मिड ओशिनिक रीज में आप देखोगे वोल्केनोज देखने को मिलती है। ट्रांसवर्स बाउंड्री में भी वोल्केनोज हो सकती हैं। ठीक है, ये और इसका एग्जाम्पल आप देखोगे तो Pacific ring of fire, Pacific ring of fire में वहाँ पे कन्वर्जेंस बाउंड्रीज भी हैं, डाइवर्जेंस बाउंड्री भी हैं, ट्रांसवर्स बाउंड्रीज भी हैं। ठीक है, तो Pacific ring, ring of fire, earthquake और वोल्केनोज तीनों सिमिलैरिटी हैं किसकी, तीनों बाउंड्रीज की। अब देखो तीनों डिफरेंसेस क्या हैं। कन्वर्जेंस बाउंड्री में नया यहाँ पे आप देखोगे एक प्लेट का डिस्ट्रक्शन होता है। डाइवर्जेंस बाउंड्री में नए क्रस्ट बनते हैं, ट्रांसवर्स बाउंड्री में ना ही क्रस्ट बनते हैं ना ही यहाँ पे डिस्ट्रॉय होते हैं। तो दोनों में, तीनों में आ, क्या हुआ, डिसिमिलैरिटी हो गया। इसके अलावा आप देखोगे तो क्या क्या डिसिमिलैरिटी होगा। कन्वर्जेंस बाउंड्री में आप देखोगे तो जनरली तीन टाइप के होते हैं, ocean to ocean, continent to continent, continent to ocean. Divergent boundary में जनरली दो टाइप के होते हैं, ओशियन टू ओशियन और continent to continent. Transverse boundary में भी आ, यहाँ पे देखो कंटिनेंट टू कंटिनेंट और ओशियन टू ओशियन, तो ये सारे डिफरेंसेस हैं। इसके अलावा आप देखोगे तो फोल्ड माउंटेन सिर्फ यहाँ पे कन्वर्जेंस बाउंड्री में बनते हैं। कन्वर्जेंस बाउंड्री में भी बनेंगे कि कंटिनेंटल कंटिनेंटल जो कन्वर्जेंस होंगे वहाँ पे बनेंगे, या कंटिनेंटल और ओशियन कन्वर्जेंस होंगे वहाँ पे फोल्ड माउंटेन बनेंगे। अदरवाइज यहाँ पे फोल्ड माउंटेन ना ही डाइवर्जेंस बाउंड्री में मिलेगी ना ही ट्रांसवर्स बाउंड्री में मिलेगी। अब देखो रिफ्ट वैली जो है, रिफ्ट वैली यहाँ पे सिर्फ डाइवर्जेंस, डाइवर्जेंस बाउंड्री में मिलेगी, divergence boundary rift valley create होगी। और फिर आप देखोगे कोई भी मेजर जो, आ, लैंडफॉर्म है ट्रांसवर्स बाउंड्री में क्रिएट नहीं होता है, ये आप यहाँ पे डिसिम-, डिसिमिलैरिटी में आप देख सकते हैं। ठीक है, तो ये सारे यहाँ पे हम लोग डि-, डिस्कस किए कि क्या क्या डिफरेंसेस हैं और क्या क्या यहाँ पे सिमिलैरिटी है तीनों बाउंड्रीज की। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। I hope यहाँ पे जो, आ, हम लोग समझ, समझने की कोशिश किए थे, डिस्कस किए हैं, वो आपको समझ में आए होंगे। तो thank you for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.